नमस्कार दोस्तों, तो हम लोग देखेंगे आज बिहार में स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान जो घटनाएं हुई उससे रिलेटेड एमसीक्यूज़। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह। बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के सर्वाधिक महत्वपूर्ण नेता थे। यहाँ पर ऑप्शन है अमर सिंह, मंगल पांडे, कुंवर सिंह और नाना साहब। तो सही आंसर है कुंवर सिंह। क्वेश्चन नंबर दो, जगदीशपुर में किसने बंदूकों एवं गोला बारूद बनाने का एक कारखाना स्थापित किया था? ऑप्शन है अमर सिंह, पीर सिंह, पीर अली, हरकिशन सिंह और कुंवर सिंह। यहाँ पर भी सही आंसर कुंवर सिंह है। क्वेश्चन नंबर तीन, जगदीशपुर के राजा थे। ऑप्शन है नाना साहब, तात्या टोपे, लक्ष्मीबाई और कुंवर सिंह। तो यहाँ पर भी सही आंसर है कुंवर सिंह। जगदीशपुर तत्कालीन शाहाबाद जिले में स्थित था और शाहाबाद जिले की राजधानी आरा थी। मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बता दूँ, जो कुंवर सिंह से संबंधित क्वेश्चन हर एक साल bpsc पूछती है, एक्सेप्ट जो अभी ये सिक्सटी सेवन्थ का जो री एग्जाम हुआ था उससे। तो हमें ये नहीं, हमें अब ये नहीं सोचना चाहिए जिससे क्वेश्चन नहीं आएंगे, भविष्य में इससे क्वेश्चन आएंगे। तो आप अपनी तैयारी को बरकरार रखिए। क्वेश्चन नंबर चार, जगदीशपुर में अठारह सौ सत्तावन में किसके नेतृत्व में समांतर सरकार की स्थापना की गई थी? यहाँ पर है ऑप्शन कुंवर सिंह, अमर सिंह, हरिकिशन सिंह और रतभंजन सिंह। तो यहाँ सही आंसर है अमर सिंह। अमर सिंह के नेतृत्व में ही अठारह सौ सत्तावन में समानांतर सरकार की स्थापना की गई थी जगदीशपुर में। क्वेश्चन नंबर पाँच, जगदीशपुर में अमर सिंह के नेतृत्व में स्थापित सरकार का प्रधान था। यहाँ पर ऑप्शन है हरिकिशन सिंह, कुंवर सिंह, निशान सिंह और जयमंगल सिंह। सही आंसर है हरिकिशन सिंह। अमर सिंह के नेतृत्व में जगदीशपुर में जो सरकार स्थापित हुई थी उसके प्रधान हरिकिशन सिंह जी थे। क्वेश्चन नंबर छः, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से बिहार का कौन सा भाग अप्रभावित रहा था? यहाँ पर है दानापुर, पटना, आरा, मुजफ्फरपुर और मुंगेर। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पर जो मुंगेर का जो एरिया था वो सिर्फ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिहार का अप्रभावित इलाका रहा था। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सात पर। अठारह सौ सत्तावन के दौरान बिहार में कहाँ के लोगों को आभास हुआ कि मानो देश से सरकारी प्रशासन समाप्त हो चुका है या था? यहाँ पर ऑप्शन है गया, पटना, तिरहुत और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सही आंसर है तिरहुत। क्वेश्चन नंबर आठ, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का बिहार में पंद्रह जुलाई अठारह सौ सत्तावन से बीस जनवरी अठारह सौ अंठावन का केंद्र था। यहाँ पर ऑप्शन है रामपुर, हमीरपुर, धीरपुर और जगदीशपुर। तो सही आंसर है हमीरपुर। हमीरपुर जो था वो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का बिहार में पंद्रह जुलाई अठारह सौ सत्तावन से लेकर बीस जनवरी अठारह सौ अंठावन तक एक केंद्र था। आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। अवध के शाह ने कुंवर सिंह को फरमान दिया था जिसका संबंध था। यहाँ पर ऑप्शन है जौनपुर से, मिर्जापुर से, आजमगढ़ से और इलाहाबाद से। तो सही ऑप्शन है आजमगढ़ से। क्वेश्चन नंबर दस पर आते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पहले कुंवर सिंह को किस वर्ष षड्यंत्र में शामिल होने का संदेह था?
यहाँ पर सही आंसर है अठारह सौ पैंतालीस और छियालीस। वैसे ऑप्शन अठारह सौ पैंतालीस छियालीस, अठारह सौ उनतीस तीस, अठारह सौ उनचास पचास और अठारह सौ पचास इक्यावन, लेकिन सही आंसर है अठारह सौ पैंतालीस से छियालीस के बीच में। उस समय पटना प्रमंडल के कमिश्नर विलियम टेलर के अनुसार सन अठारह सौ पैंतालीस और छियालीस में पटना तथा उसके आसपास के लोगों ने अंग्रेजों के खिलाफ भयानक षड्यंत्र रचा था। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, पटना में अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के नेता कौन थे? ऑप्शन है विलायत अली, पीर अली, इनायत अली और जयमंगल सिंह। सही आंसर है पीर अली। पीर अली पटना के पुस्तक विक्रेता थे। विद्रोह में वह पराजित हुए और उन्हें पटना में फांसी दी गई थी। क्वेश्चन नंबर बारह, कुंवर सिंह को किस राज्य के राजा ने अपने राज्य में प्रवेश की अनुमति नहीं दी थी? ऑप्शन है रीवा के राजा, आजमगढ़ के शासक, अवध के शाह और मिर्जापुर के राजा। यहाँ पर सही आंसर है रीवा के राजा। रीवा के जो राजा थे वो अंग्रेजों के प्रति निष्ठावान था, इसलिए अपने राज्य में कुंवर सिंह के प्रवेश को अनुमति नहीं दी थी। लेकिन रीवा के दूसरे लोग के सहयोग से कुंवर सिंह वहां पहुंचे। इसके पश्चात वहां का राजा डर डर कर अपने परिवार सहित राजधानी छोड़कर कहीं और चला गया। आते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह पर। कुंवर सिंह ने अपने अंतिम समय में किस अंग्रेज कैप्टन के साथ युद्ध किया था? यहाँ पर सही आंसर है लीग्रैंड। कुंवर सिंह ने इस युद्ध में कैप्टन लीग्रैंड को पराजित किया, लेकिन इसके तीन दिन के पश्चात ही उनकी मृत्यु हो जाती है। क्वेश्चन नंबर चौदह, कहाँ के शासक ने कुंवर सिंह को पोशाक दी तथा हजारों रुपये तथा आजमगढ़ किला के लिए फरमान प्रदान की? ऑप्शन है अवध के शाह, रीवा के राजा, बांदक के शासक और जैनपुर का राजा। यहाँ पर सही आंसर है अवध के शाह। अब आते क्वेश्चन नंबर पंद्रह में, कुंवर सिंह ने किस युद्ध में नाना साहब को सहयोग किया था? सही ऑप्शन है लखनऊ के यु, का युद्ध, कानपुर की लड़ाई, शाहाबाद की लड़ाई और झांसी की लड़ाई। यहाँ पर सही आंसर है कानपुर की लड़ाई। यह लड़ाई जो थी दिसंबर अठारह सौ सत्तावन में लड़ा गया, जिसमें कुंवर सिंह तथा नाना साहब को सफलता नहीं मिली थी। क्वेश्चन नंबर सोलह पर आते हैं। कुंवर सिंह ने छब्बीस मार्च अठारह सौ अंठावन को किस जिले का अधिकार स्थापित किया था? ऑप्शन है रीवा, जैनपुर, आजमगढ़ और झांसी। यहाँ पर सही आंसर है आजमगढ़। कुंवर सिंह ने छब्बीस मार्च अठारह सौ अंठावन को आजमगढ़ जिले पर अपना अधिकार स्थापित किया। आजमगढ़ में कर्नल मिलमैन तथा कुंवर सिंह के बीच युद्ध हुआ, जिसमें अंग्रेज पराजित हुए और आजमगढ़ पर कुंवर सिंह का अधिकार हो गया। आते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह में, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन के दौरान किन जिलों के जमींदारों ने कंपनी की सहायता दी थी? यहाँ पर ऑप्शन है हथुआ, पंडौल, बेतिया और उपयुक्त में से सही, उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर सही आंसर है इन तीन, हथुआ, पंडौल और बेतिया। अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन के दौरान हथुआ, पंडौल और बेतिया, इन तीनों के जिलों के जमींदारों ने कंपनी की सहायता की थी, यानी कि अंग्रेजों की सहायता। क्वेश्चन नंबर अठारह, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रारंभ होने के समय पटना का आयुक्त कमिश्नर कौन था? तो यहाँ पर सही आंसर है विलियम टेलर। अठारह सौ सत्तावन तक टेलर पटना का कमिश्नर था। उसके पश्चात ई ए सैमुअल्स की नियुक्ति इस पद पर हुई थी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे। पटना में कब अठारह सौ सत्तावन का व्यापक विद्रोह शुरू हुआ? ये तिथि थी तीन जुलाई अठारह सौ सत्तावन। क्वेश्चन नंबर बीस, मैं नगर को ध्वस्त कर रहा हूँ तो एवं महल एवं मुख्य भवनों को उड़ा देने की तैयारी कर रहा हूँ। आज मैंने कुंवर सिंह द्वारा हाल ही में बड़ी धनराशि खर्च करके बनवाए गए मंदिर का अंशतः तुड़वा दिया है। यह कथन किसका है? ये विंसेंट आयर आयर का ये कथन है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान कुछ जिले के सैनिक हटा लिया गया, उन जिले का सही क्रम क्या है? शाहाबाद, पटना और बिहार। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान पटना, शाहाबाद, पटना और बिहार, इन जिलों के सैनिकों को हटा लिया गया। यहाँ पर बिहार से संबंध बिहार शरीफ है। बाईसवां, अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन के दौरान अंग्रेजों के विरुद्ध छापामार युद्ध किसने किया? ऑप्शन है अमर सिंह, कुंवर सिंह, पीर अली और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सही आंसर है अमर सिंह। अमर सिंह कुंवर सिंह के छोटे भाई थे। क्वेश्चन नंबर तेईस, किन पहाड़ियों से अमर सिंह अंग्रेजों की सेना के विरुद्ध छापामार युद्ध करते थे? ऑप्शन है राजगीर की पहाड़ियाँ, कैमूर की पहाड़ियाँ, रांची की पहाड़ियाँ और इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है कैमूर की पहाड़ियाँ। यहाँ से ही अंग्रेजों के विरुद्ध वो छापामार युद्ध कर किया करते थे। क्वेश्चन नंबर चौबीस, दानापुर के सैनिक की सैनिकों ने जब कब कंपनी के विरुद्ध युद्ध विद्रोह किया था? यहाँ पर ऑप्शन है पच्चीस जुलाई अठारह सौ सत्तावन को उन्होंने कंपनी के विरुद्ध विद्रोह किया था। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, किस अंग्रेज अधिकारी ने कुंवर सिंह को मिलने के लिए पटना आमंत्रित किया था? यहाँ पर ऑप्शन सही है टेलर। टेलर ने कुंवर सिंह को आमंत्रण दिया था पर वो पटना नहीं गए थे। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, किस क्षेत्र पर अधिकार कर कुंवर सिंह ने अपने आप को उस क्षेत्र का शासक घोषित किया था? यहाँ पर सही ऑप्शन है आरा। आरा पर अधिकार करके कुंवर सिंह ने अपने आप को उस क्षेत्र का शासक घोषित किया था। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, बिहार में अठारह सौ सत्तावन में मोहम्मद हुसैन खां के नेतृत्व में विद्रोह हुआ था। ऑप्शन है गया में, छपरा में, नालंदा में और रोहतास में। यहाँ सही आंसर है छपरा में। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, कुंवर सिंह ने अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन में निम्न में से किससे मिलने का प्रयास किया था? ऑप्शन है लक्ष्मीबाई, लियाकत अली, बेगम हजरत महल और तात्या टोपे। यहाँ पर सही ऑप्शन है तात्या टोपे। क्वेश्चन नंबर उनतीस पर आते हैं। बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेता अमर सिंह को गिरफ्तार किसने किया था? ऑप्शन है सैम्यू सैमुअल्स, लुगार्ड, महाराजा जंग बहादुर, महाराजा जयप्रताप सिंह। यहाँ पर सही ऑप्शन है महाराजा जंग बहादुर। क्वेश्चन नंबर तीस, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेता अमर सिंह की मृत्यु कब हुई थी? ऑप्शन है पाँच फरवरी अठारह सौ साठ, पाँच जनवरी अठारह सौ साठ, पाँच मार्च अठारह सौ उनसठ और तीन जनवरी अठारह सौ साठ। यहाँ पर सही आंसर है पाँच फरवरी अठारह सौ साठ।
क्वेश्चन नंबर इकतीस, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया था? यहाँ पर ऑप्शन है कुंवर सिंह ने किया था। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, कुंवर सिंह ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किस प्रांत से किया था? उन्होंने बिहार से किया था। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता बाबू कुंवर सिंह का देहांत कब हुआ था? उनका देहांत छब्बीस अप्रैल अठारह सौ अंठावन को हुआ था। तेईस अप्रैल अठारह सौ अंठावन को कुंवर सिंह घायल हुए थे और ठीक उसके तीन दिन के बाद उनकी मृत्यु हो गई थी। तो उनकी मृत्यु की तारीख छब्बीस अप्रैल अठारह सौ अंठावन को थी। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में बिहार का नेतृत्व करने वाला नेता कौन था? यहाँ पर ऑप्शन है कुंवर सिंह, नाना साहब, तात्या टोपे, मंगल पांडे। यहाँ पर कुंवर सिंह है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, बिहार के किस रियासत के राजा ने स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय भाग लिया था? जगदीशपुर के राजा ने स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय भाग लिया था। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह ने बिहार के कई नगरों को प्रभावित किया। बिहार के विभिन्न नगरों में विद्रोह के विस्फोट का सही क्रम निम्नलिखित में से कौन प्रस्तुत करता है? तो विद्रोह के विस्फोट का जो सही क्रम है वह है पटना, मुजफ्फरपुर, जगदीशपुर। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, बिहार के राजगीर परगना के कौन से स्थानीय नेता ने अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन में स्वयं को राजा घोषित किया था? यहाँ पर हैदर अली खान ने स्वयं को राजा घोषित किया था। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, बिहार के शेख भिखारी संबंधित हैं, वो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से संबंधित हैं, उन्हें अंग्रेजों द्वारा फांसी दे दी गई थी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर उनचालीस पर। बिहार में अठारह सौ सत्तावन का जन विद्रोह सर्वप्रथम किसके नेतृत्व में हुआ था? ये पीर अली के नेतृत्व में हुआ था। क्वेश्चन नंबर चालीस, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत हुई थी। यहाँ पर ऑप्शन सही है तीन जुलाई अठारह सौ सत्तावन को। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, बिहार में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह व्यापक रूप से सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? ये ये विद्रोह पटना में हुआ था। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस में। पटना के अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेता पीर अली को फांसी हुई थी सात जुलाई अठारह सौ सत्तावन को। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, पटना के कमिश्नर विलियम टेलर ने किस बहावी नेताओं को अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष के समय कैद कर लिया था? तो जो उस समय बहावी नेता थे मौलवी अहमदुल्ला और वाई वाइजुक हक जुल हक और मोहम्मद हुसैन। तो सही आंसर है इन तीनों को, मौलवी अहमदुल्ला, वाइजुक हक और मोहम्मद हुसैन, तीनों को गिरफ्तार कर लिया था पटना के कमिश्नर विलियम टेलर ने। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस पे। अठारह सौ सत्तावन के संग्राम को दबाने के लिए अंग्रेजों ने बिहार के कई जिले में सैनिक तैनात किए थे। यह जिले इनमें से कौन थे? सारण, चंपारण, तिरहुत और पटना। ये सारे के सारे जिले थे जहां पर अठारह सौ सत्तावन के संग्राम को दबाने के लिए अंग्रेजों ने वहां पर अपने सैनिक शासन लागू किए थे। अब आते हैं हम लोग अन्य विद्रोह और आंदोलन पर। तो पहला क्वेश्चन है, अंग्रेजों के खिलाफ संथालों के विद्रोह की अवधि थी। ये वर्ष था अठारह सौ पचपन से सत्तावन के बीच में। संथाल विद्रोह के नेता थे। क्वेश्चन ऑप्शन डी है सिंधु, काहू, चांद और भैरव। ये चारों भाई थे, लेकिन ज़्यादातर सिंधु काहू का नाम आता है, लेकिन हमें ये चारों ऑप्शन ध्यान रखने, सिद्धू, काहू, चांद और भैरव।
कोल विद्रोह की अवधि क्या थी? कोल विद्रोह की अवधि थी अठारह सौ इक्यासी से बेरासी। बिरसा मुंडा के नेतृत्व में जनजातीय आंदोलन का आरंभ हुआ था, ये अठारह सौ पंचानवे में हुआ था। किस क्षेत्र की पहचान कीजिए जहां संथालों ने अठारह सौ पचपन छप्पन में अपनी सरकार की घोषणा की थी? वो क्षेत्र था भागलपुर राजमहल का, जहां पर संथालों ने अठारह सौ पचपन छप्पन में अपनी सरकार की घोषणा की थी। अठारह सौ छियासठ सड़सठ में नील खेतिहर के बिहार में हुए आंदोलन के क्षेत्र को पहचान कीजिए, ये आंदोलन था चंपारण का। आते हैं क्वेश्चन नंबर सात पर। मुंगेर क्या का बहियाताल विरोध का उद्देश्य था। ऑप्शन है इसके बकास्त भूमि की वापसी की मांग, मुस्लिम किसानों का शोषण बंद हो, जमींदारी प्रथा की समाप्ति, वर्ग युद्ध को शुरुआत करना। तो यहाँ पर सही आंसर है बकास्त भूमि की वापसी की मांग। क्वेश्चन नंबर आठ, उन्नीस सौ छत्तीस में बिहार में जमींदार के सत्वाधिकार नीति के विरुद्ध जो आंदोलन चलाया गया था वह है एक वक्ष आंदोलन। बिहार में कौन सा क्षेत्र उन्नीस सौ सत्रह सौ सत्तर इकहत्तर में सन्यासी विद्रोह का केंद्र था? पूर्णिया सन सत्रह सौ सत्तर इकहत्तर में सन्यासी विद्रोह का केंद्र हुआ करता था। क्वेश्चन नंबर दस, बिहार के नोनिया विद्रोह जो सत्रह सौ अठहत्तर और अठारह सौ के मध्य हुई थी के दौरान निम्न में से कौन सा जिला प्रभावित हुआ था? ये जो है सारण, वैशाली और पूर्णिया, ये तीनों जिले जो थे सत्रह सौ अठहत्तर और अठारह सौ के मध्य जो नोनिया विद्रोह हुआ था उससे प्रभावित थे। अब आते हैं भावी आंदोलन पर। बिहार में स्वतंत्रता संग्राम में किस आंदोलन का महत्वपूर्ण स्थान है? बहावी आंदोलन का सबसे महत्वपूर्ण स्थान है। भारत में बहावी आंदोलन आरंभ किया था। बाहर इसके ऑप्शन है विलायत अली, इनायत अली, सैयद अहमद शहीद ने, अहमदुल्ला और इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर है सैयद अहमद, उत्तर प्रदेश के थे। इनका जन्म सत्रह सौ छियासी में हुआ था। बहावी आंदोलन का उद्देश्य क्या था? सामाजिक एवं धार्मिक सुधार, मुस्लिमों पर पड़ने वाले पाश्चात्य प्रभाव का विरोध और भारत में ब्रिटिश सत्ता की समाप्ति। यहाँ पर तीनों आंसर सही हैं। बहावी आंदोलन का मुख्य केंद्र था अलीगढ़, लखनऊ, पटना और आरा। तो सही ऑप्शन है पटना। बिहार में भारत में बहावी आंदोलन के प्रवर्तक सैयद अहमद पटना कब आए थे? वो पटना अठारह सौ इक्कीस में आए थे। क्वेश्चन है अठारह सौ तीस के दशक में पटना केंद्र था बहावी आंदोलन का। बहावी आंदोलन का लगभग के लगभग छियालीस वर्ष बाद अठारह सौ बाईस से अड़सठ तक का पटना मुख्य केंद्र रहा था। पटना में बहावी आंदोलन के मुख्य नेता कौन से थे? पटना में बहावी आंदोलन के मुख्य नेता थे विलायत अली और इनायत अली। बिहार में बहावी आंदोलनों ने आजीवन कारावास की सजा निम्नलिखित निम्नलिखित में से किसे मिली थी? तो अहमदुल्ला, ऑप्शन है अहमदुल्ला, विलायत अली को, इनायत अली को। तो यहाँ पर सही आंसर है अहमदुल्ला को। पटना के न्यायाधीश ने अहमदुल्ला को मृत्युदंड की सजा दी थी, लेकिन हाईकोर्ट ने आजीवन काली काला पानी में बदल दिया था।
क्वेश्चन नंबर नाइन, पटना के अंतिम मुख्य बहावी नेता थे अहमदुल्ला। क्वेश्चन नंबर दस, विलायत अली की मृत्यु कब हुई थी? अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ चौवन, अठारह सौ इकतीस और अठारह सौ चौंसठ। तो उनकी मृत्यु अठारह सौ चौवन में हुई थी। विलायत अली की मृत्यु के उपरांत बहावी आंदोलन के मुख्य प्रमुख नेता हुए थे सैयद अहमद बरलवी, याहिया अली, अब्दुल मशहूर और इनायत अली। यहाँ पर सही आंसर है इनायत अली थे और इनकी भी मृत्यु अठारह सौ अंठावन में हुई थी। क्वेश्चन नंबर बारह, बहावी आंदोलन के एक प्रमुख नेता मौलवी अब्दुल्ला के पिता थे विलायत अली। क्वेश्चन नंबर तेरह, अठारह सौ चौंसठ के अम्बाला के मुकदमे में पटना के बहावियों के वकील कौन से थे? ये थे प्लाइडेन। क्वेश्चन नंबर चौदह, बिहार के बहावियों की शक्ति समाप्त हो गई थी अठारह सौ सत्तर और इकहत्तर आते आते। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, किस गवर्नर जनरल ने अठारह सौ चौरासी में शेष बचे हुए बहावी कैदियों की रिहाई करवाया था? लॉर्ड रिपन ने इनका करवाया था। बहावी आंदोलन के समय पटना के कमिश्नर थे विलियम टेलर। बहावी आंदोलन के, के किस नेता को पटना के सदिकपुर में सदस्यों ने अपना आध्यात्मिक नेता माना था? इसका सही ऑप्शन है सैयद अहमद बरलेवी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पर, बहावियों ने सीमांत क्षेत्र में अपना राज्य कहाँ स्थापित किया था? उन्होंने सित्ताना में किया था। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, बहावी आंदोलन के प्रणेता सैयद अहमद शहीद के संबंध में निम्नलिखित कौन से सही हैं? तो उनका जन्म अठारह सत्रह सौ छियासी में रायबरेली में हुआ। उन्होंने अठारह सौ इक्कीस में पटना की यात्रा की। वे अठारह सौ इकतीस में सिखों के विरुद्ध लड़ते हुए मारे गए। उनकी मृत्यु बालाकोट के युद्ध में हुई। ये सारे के सारे ऑप्शन सही हैं सैयद अहमद शहीद के संबंध में। क्वेश्चन नंबर बीस, बहावी नेता इनायत अली की मृत्यु कब हुई थी? अठारह सौ अंठावन में। इनायत अली को मृत्यु उपरांत किस बहावी नेता ने अंग्रेजों के संघर्ष का नेतृत्व ग्रहण किया था? मकसूद अली। बहावियों को अंग्रेजों ने पराजित किया था अठारह सौ बावन के युद्ध में, अठारह सौ अंठावन के युद्ध में और अठारह सौ तिरसठ के युद्ध में। बहावी नेताओं में किसको उम्र कैद और काला पानी की सजा हुई थी? इसमें अब्दुल रहीम, याहिया अली और अहमदुल्ला, ये तीनों के तीनों थे। पटना स्थित बहावियों का केंद्र कहलाता था जो है काफिला। और बहावियों से प्रेरित पूर्वी बंगाल में कौन सा आंदोलन आरंभ हुआ था? ये था फराइजी आंदोलन। तो ये थे बिहार से संबंधित, बिहार में अठारह सौ सत्तावन से संबंधित कुछ क्वेश्चन।
ऑनलाइन पेमेंट करना होगा।
धन्यवाद।